आज मैं बताऊंगी फ्रेंड लहसुन छीलने का बहुत ही आसान इजी तरीका, घंटों के काम आपका मिनटों में ही हो जाएगा। ऐसे ही कुछ ज़बरदस्त tips शेयर करूंगी आपके साथ। उम्मीद करती हूँ ये छोटे छोटे tips आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो चलिए फ्रेंड tips हम देख लेते हैं। पहला जो tips है फ्रेंड, कई बार होता है क्या, जब भी हम रोटी बनाने के लिए इस तरह से आटा तैयार करते हैं, आटा को गूँथते हैं ना, बार बार हमारे हाथों में जो चूड़ी होते हैं ना, चूड़ी आटा में लग जाता है या सिलबट्टा में हम जब भी मसाला पीसते हैं ना, चूड़ी बार बार परेशान हो जाते हैं, हम बार बार उठाते हैं फिर अब नीचे गिर जाते हैं। तो किस तरह से हम ये चूड़ियों को संभालें जिससे हमारा चूड़ी ख़राब नहीं होगा, आसानी से हम घर के काम भी कर पाएंगे, आवाज़ भी नहीं होगा। इसके लिए छोटा सा एक tips है फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ ये tips आपको काम आएगा। क्या करना होगा फ्रेंड, इस तरह का जो रबर बैंड हमारे घर में होता है ना, आप एक रबर बैंड ले लीजिएगा, हाथों में इस तरह से पहन के ले लीजिएगा। इससे क्या होगा, आपका जो चूड़ी है ना नीचे नहीं आएगा। देखिए मैं टाइट करके ऊपर इस तरह से रबर बैंड को पहनाया है हाथों में। फिर अगर हम आटा गूँदेंगे या मसाला पीसेंगे ना तो भी हमारा कोई भी तकलीफ़ नहीं होगा, चूड़ी भी हमारा ख़राब नहीं होगा। तो चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। हमारे घर में जो इस तरह का पुराना चप्पल होते हैं ना, कई बार जो एकदम से पुराना हो जाता है, एक फट जाते हैं, दूसरे को हम फेंक देते हैं, लेकिन ये जो चप्पल है बहुत ही काम का होता है। मैंने यहाँ पर ले लिया है एक नए वाला स्कॉच बाइट। स्कॉच बाइट को क्या करेंगे, सुई धागा की मदद से अच्छे तरीके से चप्पल के साथ हमें इस तरह से सिलाई करना होगा। इस तरह से अगर सिलाई करेंगे ना फ्रेंड तो लंबे टाइम के लिए हम इसको यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि मेहनत करके हम अगर चीज़ बनाएंगे तो बहुत दिन तक यूज़ करेंगे तो काम आएगा। देखिए अच्छे तरीके से सिलाई करने के बाद फ्रेंड हमें टाइट करके इसमें गांठ लगाना पड़ेगा, जो हमारा ये स्कॉच बाइट है नहीं जल्दी खुलेगा। इसको हम कैसे कहाँ पर यूज़ करेंगे फ्रेंड, चलिए देख लेते। पहले इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हार्पिक। देखिए इस तरह से थोड़ा सा हार्पिक मैं डाल रही हूँ। तो चलिए चीज़ हमारा रेडी हो गया है। हमारे घर में जो टॉयलेट का फ्लोर होता है ना फ्रेंड, कई बार एकदम से गंदा हो जाते हैं, लाल लाल निशान आ जाते हैं। अगर हाथों से अगर हार्पिक देकर साफ़ करे करते हैं ना ब्रश से, कई बार हाथों में हार्पिक लग जाते हैं, हाथ हमारा ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि स्किन पर अगर हार्पिक लगेगा ना तो ख़राब हो जाते हैं। तो अगर इस तरह से एक चप्पल हम रेडी कर लेंगे, चप्पल को देखिए हाथ को इस तरह से चप्पल के अंदर डालकर हम क्लीन करेंगे ना, बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा फ्लोर क्लीन हो जाएगा, या हमारा जो टाइल्स का वॉल है वो भी हम आसानी से क्लीन कर पाएंगे। सारे जो गंदगी है हमारा एकदम से चुटकियों में गायब हो जाएगा। कोई भी ब्रश खरीदने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा फ्रेंड। देखिए कितना बढ़िया तरीके से आसानी से हम इस जगह को क्लीन कर रहे हैं। फिर साफ पानी से आप धो लीजिएगा, आपका जो बाथरूम का टाइल्स है, मार्बल का फ्लोर है एकदम से चकाचक हो जाएगा। तो ये छोटा सा tips आप भी अप्लाई करके ज़रूर देख सकते हैं फ्रेंड। उम्मीद करती हूँ आपको भी काम आएगा। तो चलिए अगला नेक्स्ट टिप हम देख लेते हैं। अगला जो tips है फ्रेंड, अंडा को लेकर। कई बार होता है क्या, बॉयल किए हुए अंडा बहुत ही गर्म रहती है, हमें सुबह बहुत ही जल्दबाजी रहती है, अगर अंडा को ठंडा करने जाए तो बहुत समय लग जाते हैं। तो गर्म अंडा को हम किस तरह से छिलका को अलग करेंगे जिससे हमारा समय नहीं लगेगा। पहले देखिए पानी से मैं अंडा को इस तरह से निकल कर ले लिया है। फिर हमें चाहिए यहाँ पर एक ढक्कन, कोई भी ढक्कन आप इस तरह से कटोरी के ऊपर रख कर ढक लीजिएगा। फिर इस तरह से एक दो सेकंड के लिए हिला लीजिएगा। इससे जो है ना अंडा का छिलका आपस में बारीक आएगा, जिसके कारण अंडा का छिलका आसानी से हम छील पाएंगे। देखिए इस तरह से एक दो सेकंड के लिए मैंने हिला लिया है। फिर अंडा को छिलका है ना एकदम से अलग हो गया है फ्रेंड, समय नहीं लगता। गर्म अंडा को आप आसानी से इस तरह से छिलके को अलग कर सकते हैं और इससे फ्रेंड आपका क्या होगा, अंडा भी आपका टूटेगा नहीं। देखिए कितना बढ़िया तरीके से हमारा अंडा का छिलका हमने अलग किया है। तो जल्दबाजी में हो अगर अंडा बहुत ही ज़्यादा गर्म हो, ये छोटा सा tips का आप भी अप्लाई कर सकते हैं, समय भी नहीं लगता है फ्रेंड। तो ये छोटा छोटा tips अगर आप लोगों को काम आए तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा। चलिए अगला नेक्स्ट टिप हम देख लेते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट टिप जो है, हमारे घर में इस तरह का जो बोतल होते हैं या हमारे घर में जो इस तरह का जो चीज़ होता है ना, फ्लक्स होते हैं, कई बार बच्चा लोग हाथों से गिर जाते हैं, फ्लक्स ख़राब हो जाते हैं तो हम फेंक देते हैं, लेकिन फ्लक्स का जो ऊपरी वाला नीचे नीचे वाला हिस्सा है ना बहुत ही ज़्यादा काम का होता है। तो ये फ्लक्स तो हम फेंक देंगे, ये चीज़ हम यूज़ कर पाएंगे। किस तरह से हमारे घर में जो इस तरह का ग्रेटर होता है, चाकू होता है, पीलर, सारे चीज़ हम इधर उधर रख देते हैं, जब ज़रूरत होता हो तो ढूंढना पड़ता है। इस तरह से हम एक ही जगह पर रख कर हम किचन स्लैब में कॉर्नर में रख देंगे, जब जिस चीज़ का ज़रूरत हो हमें मिल जाएगा। अगला जो tips है फ्रेंड्स, सूखा मिर्च को लेकर। सूखा मिर्च बहुत दिन तक अगर रख देंगे ना, इसमें कीड़ा लग जाएगा, फंगस आ जाएगा। तो किस तरह से अगर हमारे सूखा मिर्च में कीड़ा लग जाए, फंगस आ जाए, तो हम किस तरह से इसको दोबारा से यूज़ कर सकते हैं। नहीं, क्योंकि बहुत ही महंगा है, फेंक भी नहीं सकते। इसके लिए आप गैस के ऊपर कढ़ाई रखकर अच्छे तरीके से सूखा मिर्च को गर्म कर लीजिएगा एक मिनट के लिए। एक मिनट तक ही करना, नहीं तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। फिर अच्छे तरीके से ठंडा कर लीजिएगा। देखिएगा आपका जो फंगस है वो एकदम से चला जाएगा, अगर कीड़ा लग गया है वो भी ख़त्म हो जाएगा, फिर से आप इसको यूज़ कर पाएंगे। अगला जो tips है फ्रेंड, लहसुन को लेकर। लहसुन तो हम खाने में यूज़ करते हैं, लेकिन इसका जो छिलका है ना, छिलका अलग करना जाए तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत वाली काम होते हैं फ्रेंड।
तो किस तरह से हम चुटकियों में लहसुन को छील सकते हैं, एक इस तरह से जो सरासी होते हैं ना, हमारे घर में हम कढ़ाई वगैरह पकड़ते हैं, इस तरह से सरासी को लेकर मैंने यहाँ पर ले लिया है एक सरासी। सरासी को मुंह में क्या करेंगे, लहसुन को जो ऊपरी वाला हिस्सा होते हैं ना, इस तरह से पकड़ लेंगे। देखिए आप चाहे तो चिमटा भी ले सकते हैं फ्रेंड, चिमटे की मदद से भी ये काम कर सकते हैं। तो हमारे घर में सरासी अवेलेबल था, मैंने ये ले लिया। फिर क्या करेंगे, लहसुन को गैस के ऊपर एक दो सेकंड के लिए रख देंगे। एक दो सेकंड अगर इस तरह से लहसुन को अब आग के ऊपर रखेंगे ना, इससे क्या होगा, लहसुन का जो छिलका है फ्रेंड थोड़ा सा हीट लगेगा, जिसके कारण एकदम से नरम पड़ जाएगा। गैस बंद कर देंगे, लहसुन को ठंडा कर लेंगे। ज़्यादा समय नहीं, एक या दो सेकंड के लिए रखिएगा। फिर ठंडा होने के बाद देखिएगा आपका जो लहसुन का छिलका है ना फ्रेंड, एकदम से नरम हो गया है। नाखूनों को आपको यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा फ्रेंड। कई बार नाखूनों से हम लहसुन को छिलके छीलते हैं ना, इससे नाखून दर्द करने लगता है, कई बार नाखून गंदा हो जाते हैं। तो इस तरह से अगर एक दो सेकंड के लिए आग के ऊपर रख कर लहसुन के छिलके हम अलग करेंगे ना, समय तो लगेगा ही नहीं, हमारा नाखून को भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। देखिए कितना बढ़िया तरीके से हम लहसुन के छिलके को छील रहे हैं। तो छोटा सा tips फ्रेंड आप भी अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये tips आप लोगों को भी काम आएगा जल्दबाजी में। तो चलिए अगला नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। अगला जो tips है फ्रेंड, दूध को लेकर। दूध तो हम सभी लोग ही खाते हैं, बच्चों को भी पिलाते हैं। कई बार होता है क्या, हम जो दूध लेकर आते हैं ना, गा, गाय का दूध या पैकेट दूध, तो हम किस तरह से जाने जो दूध हम लेकर आते हैं उसमें कोई भी मिलावट है या नहीं है। आसानी से हम घर पर इसको ट्राई कर सकते हैं अगर इसमें कुछ मिलावट है कि नहीं है। इसके लिए हमें चाहिए एक बेलन। कोई भी आप लकड़ी का चीज़ यहाँ पर ले सकते हैं। बेलन हमारे सभी के घर में अवेलेबल होता है फ्रेंड, मैंने इसलिए एक बर्तन के ऊपर बेलन ले लिया। मैं दोनों क्वालिटी के दूध यहाँ पर लिया है। पहला जो दूध है, एक क्वालिटी का दूध देखिए चम्मच के मदद से मैं बेलन के ऊपर डाल रही हूँ, और दूसरा जो क्वालिटी का दूध है चम्मच की मदद से बेलन के ऊपर डाल रहे हैं। दोनों साइड देखिए, पहले जो डाला था इसका कोई भी निशान नहीं है, देख सकते हैं। दूसरे वाला का वाइट जैसा एक निशान है, इसके मतलब पहले वाला में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पानी मिलाया हुआ है और दूसरी वाला जो है ना इसके अंदर कम पानी मिलाया हुआ है, इसलिए अभी भी वाइट निशान है। इस तरह से आप घर पर ही आसानी से आजमा सकते हैं आपका दूध में कितना ज़्यादा पानी है। अगला tips चलिए देख लेते हैं फ्रेंड, हमारे घर में जो बेसिन है, सिंक है, कई बार होता है क्या इसका जो टैब है ना बहुत ज़्यादा निशान आ जाते हैं, तो किस तरह से हम नए जैसा चमक ला सकते हैं। इसके लिए आप थोड़ा सा कोलगेट इस टैब के ऊपर लगा दीजिएगा। फिर नॉर्मल एक कॉसबाइट की मदद से फ्रेंड एक दो सेकेंड के लिए आप अगर आप इस तरह से घिसेंगे ना तो देखिए जो सारा निशान है एकदम से गायब हो जाएगा और आपका जो टैब है ना बेसिन का या सिंक का एकदम से नए जैसा हो जाएगा। अगर आप पंद्रह दिन में एक बार या महीने में एक बार ये चीज़ आजमाए आजमाएंगे ना तो देखिए आपका जो टैब है हमेशा नए नए जैसा चमक बरकरार रहेगा। देखिए साफ पानी से धोने के बाद इसका चमक देख रहे थे, पहले कितना ज़्यादा दाग धब्बे थे, आप देखिए नए जैसा चमक आ गया है ना। तो ये छोटे छोटे tips अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छे लगे तो ज़रूर एक लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना।